किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन कर्षी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत विले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बरसों से ये मांग देश के किसान, देश के किसी विशेशग्य, देश के किसी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ, साथियों, हमारी सरकार, किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्णा समर्पण भाव से, नेक नियत से, ये कानून लेकर आई थी, लेकिन इतनी पवित्र बात, पूर्णा रुप्षे शुद्ध, किसानों के हित्की बात, हम अपने प्रयासों के बावजूत, कुछ किसानों को समझान नहीं पाए, बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था, लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था, कृषी अर्थसात्रियों ने, वैज्याकिनिकों ने, प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्वपूर्ण को समझाने का भरपूर प्रयास भी किया, हम पूरी विनम्रता से, खूले मन से उन्हें समझाते रहें, अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बाचित भी लगातार होती रही है, हमने किसानों की बातों को, उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी, कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था, सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई, दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया, इसी दोरान ये विशेम माननीय सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया, ये सारी बाते देश के सामने हैं, इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा, साथ क्यों, मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए, सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ, कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य, किया कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाएगें, आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश परव है, ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है, आज मैं आपको, पुरे देश को ये बताने आया हूँ, कि हमने तीन कुरुशी कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्ने लिया है, इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्रह में, इसी महिने में हम तीन कुरुशी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे, साथियों मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ, आज गुरु परब का पवित्र दीन है, अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए, एक नई शुरुवात करते हैं,